साथ्यों, विश्वने इस बात को माना है, कि आज भारत के पास दो असीम सक्तिया हैं, एक डेमोग्राफी और दूसरी डेमोकरसी, जिस देश के पास जितनी युवा जनसंख्या है, उसके सामर्थ को उतना ही बड़ा माना जाता है, उसकी संभाव्राओं को उतना ही व्यापक माना जाता है, लेकिन भारत के युवाओं के पास डेमोग्राफिक डिविडेन के साथ साथ लोगतांतरिक मुल्य भी हैं, उनका डेमोकरेटिक डिविडेन भी अतुल्य है, भारत अपने युवाओं को डेमोग्राफिक डिविडेन के साथ साथ डेवलोप्मेंट ड्राइवर भी मानता है आज भारत का युवाँ हमारे डेवलोप्मेंट के साथ साथ हमारे डेमोक्रेटिक वेल्यूस को भी लीड कर रहा है आप देखिए आज भारत के युवाँ में अगर टेकनोलोजी का चार्म है तो लोग तंत्र की चेतना भी है आज भारत के युवाँ में अगर स्रम का सामरत है तो बविश्य की पस्टता भी है इसलिए भारत आज जो कहता है दुन्या उसे आने वाले कल की आवाज मानती है आज भारत जो सपने देखता है जो संकल्प लेता है उसमें भारत के साथ साथ विश्व का भविश्य दिखाई देता है और भारत के इस भविश्य का दुनिया के भविश्य का निर्मान आज हो रहा है ये जिम्मेदारी ये सवभाग्य आप जैसे करोरो करोरो देश के नवजवानों को मिला है वर्थ 2022 का ये साल आपके लिए भारत की युवापीडी के लिए बहुत अहेम है आज हम 25 वा नेशनल यूस्ट फेस्टिवल बना रहे हैं ये नेताजी सुभाथ बाबु का एक सो पचासविया एक सो पचीसवा एक सो पचीसवी जन्मजेंती का वर्थ भी है और पचीस साल बाद देश आजादी के सो वर्थ भी मनाएगा याने पचीस का ये संयोग निश्चित रुप से भारत की भगव्य दिव्य तस्वीर बनाने का योग भी है आजादी के समय जो युवा पीड़ी थी उसने देश के लिए अपना सब कुछ कुर्बान करने में एक पल नहीं गवाया था but today's youth has to live for the country and fulfill the dreams of our freedom fighters Maharshi Aarbindo ने कहां था a brave frank clean-hearted courageous and aspiring youth is the only foundation on which the future nation can be built उनकी ये बात आज 21 सदी के भारत के युवाओं के लिए जीवन मंत्र की तरह है आज हम एक राष्ट्र के रुप में दुनिया के सबसे बड़ा युवाद देश के रुप में हम एक पड़ाव पर है ये भारत के लिए नए सपनों नए संकल्पों का पड़ाव है ऐसे में भारत के युवाओं का सामर्त भारत को नई उचाई पर ले जाएगा